Hello friends, welcome on anuj gs academy. Guys, आज आप लोगों के लिए नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चंस का यहाँ पर सेट है। आप लोगों को फिर से बताना है, लास्ट का क्वेश्चन आप लोगों के लिए रहेगा, आप लोगों को उसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। उससे पहले जो आपका क्वेश्चन था पहले उसके कमेंट भी आए हैं, ठीक है, तो उसकी भी हम बताएंगे कौन से आंसर्स आपके सही। उससे पहले बात कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की, ठीक है। अभिप्रेरणा का वर्गीकरण होता है। देखिए, जो अभिप्रेरणा होती है, आपका मोटिवेशन होता है, इसका वर्गीकरण किस प्रकार होता है या किस किस के थ्रू होता है। देखिए, इसमें ऑप्शन नंबर जो आपका है वो सी सही है, जन्मजात तथा अर्जित। तो अभिप्रेरणा जो होती है वो जन्मजात भी होती है और अर्जित भी की जा सकती है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, देखिए, सीखने की प्रक्रिया से संबंधित है इसमें, और सीखने का स्थानांतरण के बारे में पूछा है। कैसे पूछा है क्वेश्चन, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण हो सकता है। तो सीखने का जो स्थानांतरण होता है, मतलब ट्रांसफर जो होता है आपका लर्निंग का, किस तरीके से, कि उसकी क्या-क्या प्रक्रियाएं हैं, कौन-कौन सी हैं। देखिए, सकारात्मक, नकारात्मक, शून्य, ये सभी। तो मैं आपको बता दूं इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, क्योंकि जो आपका सीखने का स्थानांतरण होता है वो आपका पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है और शून्य भी होता है, ठीक है। Option number, sorry, question number three, इसमें पूछा है कौन सा मत अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने की व्याख्या करता है। तो अंतर्दृष्टि मतलब आपका इंसाइट थ्योरी द्वारा जो सीखने की व्याख्या करता है वो है इसमें गेस्टाल्टवाद, ठीक है। आपको ये चीज़ ध्यान रखनी, अंतर्दृष्टि किससे संबंधित है, गेस्टाल्टवाद से। नेक्स्ट, अब आपसे पूछा है मनोवैज्ञानिक का नाम पूछा है और किस रूप में पूछा है, सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया, किस मनोवैज्ञानिक ने किया था, ये आपको बताना है। ये किया था एबिंगहॉस ने। एबिंगहॉस ने सीखने की सामग्री के रूप में निरर्थक शब्दों का प्रयोग किया था, ठीक है। सीखने के नियम, अब आपको मैंने पहले की वीडियोस में भी बताया हुआ है बहुत अच्छे से कि सीखने के नियम किसने दिए थे, थॉर्नडाइक ने। अगर आप लोगों ने पहले की वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग देख सकते हैं, हमारे चैनल पर एज इट इज पड़ी हुई है, ठीक है। नेक्स्ट है सीखना है। सीखना मतलब आपका जो सीखना है, अधिगम है, लर्निंग है, ठीक है। तो ये क्या है, ये मैंने आपको पहले की वीडियो में भी बताया था। दैट मीन्स ये आपका क्या है, एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। फर्स्ट है आपका व्यवहार में परिवर्तन, ये मैंने आपको बता ही दिया था, सीखना व्यवहार में परिवर्तन है। दूसरा, अनुभव तथा अभ्यास का परिणाम। तो आप जो अनुभव करते हो, अभ्यास करते हो, उसका परिणाम सीखना है, ठीक। अब इस चीज़ को मैं बहुत अच्छे से इसलिए बता रही हूँ, एक्सप्लेन कर रही हूँ, जिससे कि आपको और अच्छे से समझ आ जाए। थर्ड है इसमें व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन। तो इसमें फर्स्ट में तो व्यवहार में परिवर्तन है, इसमें अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन, मतलब एक स्थायी परिवर्तन होगा आपके व्यवहार में। अगर आपने कुछ सीख लिया है तो आप उससे अपने व्यवहार में एक स्थायी परिवर्तन लेके आओगे, अस्थायी परिवर्तन नहीं। तो इसका जो ऑप्शन नंबर है वो डी सही है, क्योंकि इसमें तीनों ही सीखने से रिलेटेड हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। शारीरिक वृद्धि आपसे पूछा है, शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं। देखिए आपकी जो शारीरिक वृद्धि और विकास है वो आपकी अभिवृद्धि कहलाती है, ठीक है। नहीं तो वो तत्परता कहलाई थी, कहलाएगी नहीं, गतिशीलता नहीं, अनुवांशिकता, वो आपकी अभिवृद्धि कहलाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। चिंतन संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है। चिंतन जो होता है किसी भी चीज़ पर विचार करना, ये संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है, यह कथन दिया गया। किसने दिया था ये कथन? जो हमारा चिंतन है वो संज्ञानात्मक पक्ष में एक मानसिक क्रिया है। अच्छे से पढ़ लीजिए, किसने दिया था? ये दिया था रॉस ने, ठीक है। नेक्स्ट, बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है? बाल मनोविज्ञान क्या कहती है? देखिए सारे बच्चे एक जैसे होते हैं? बिल्कुल नहीं, कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। हाँ ये कुछ हद तक ठीक हो सकता है, लेकिन पूर्ण हद तक नहीं। कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं, इसमें है कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं और प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। तो एक बात बताइए मुझे, मैंने आपको बताया है बाल मनोविज्ञान के बारे में फर्स्ट वीडियो में, ठीक है, कि बाल मनोविज्ञान क्यों आवश्यक है शिक्षक के लिए। बाल मनोविज्ञान इसलिए आवश्यक है क्योंकि प्रत्येक बच्चा अपने में कैसा होता है, विशिष्ट होता है। तो हमें प्रत्येक बच्चे के बारे में पता होना चाहिए, उसके अंदर क्या चल रहा है, उसके थॉट प्रोसेस क्या है, वो किस प्रकार का बच्चा है, उसके लिए बाल मनोविज्ञान अति आवश्यक है। तो बाल मनोविज्ञान का कथन किस पर, आ, कौन सा कथन सर्वोत्तम होगा इसके लिए? प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से बाल मनोविज्ञान से रिलेटेड है। बाल मनोविज्ञान का केंद्र बिंदु है, बहुत अच्छे से पता है आपको, बाल मनोविज्ञान केंद्र बिंदु होगा बालक, बिल्कुल सही बात है इसमें ये। नेक्स्ट देख लीजिए, अच्छी स्मृति की विशेषताएं हैं। देखिए गुड मेमोरी, गुड मेमोरी की विशेषताएं क्या होती हैं? शीघ्र पुनः स्मरण, मतलब अगर आप जो भी याद करोगे, रिमाइंड करोगे, वो आपको जल्दी से रिमाइंड हो जाएगा। एक तो ये है, एक है इसमें शीघ्र पहचान, मतलब आप किसी भी चीज़ की अगर पहचान करोगे तो वो जल्दी से पहचान हो जाएगी। सी है इसमें अच्छी धारणा, मतलब उसमें क्या होगा, अच्छी धारणा, तो इसका ऑप्शन नंबर होगा आपका डी सही, ये सभी, ठीक है। अभी थोड़ा वो वॉइस का वो हो गया था ना प्रॉब्लम, उसके लिए सॉरी। देखिए थर्ड जो उसका नेक्स्ट क्वेश्चन है वो देख लीजिए, ठीक है। वॉइस की थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है इसमें, नेक्स्ट है इसमें संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ है। ठीक है, आपको संवेग शब्द का शाब्दिक अर्थ बताना है। संवेग के बारे में पहले भी बताया था, संवेग कितने प्रकार के होते हैं, किसने इसके बारे में बताया था, मैकडूगल ने, और इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है। देखिए, क्रोध और भय संवेग के प्रकार हैं, स्नेह और प्रेम संवेग के प्रकार जरूर हो सकते हैं, लेकिन लेकिन इसका अर्थ शाब्दिक अर्थ ये नहीं है। शाब्दिक अर्थ है उत्तेजना या भावों में उथल पथल। ठीक है, ये आपका सी इसमें सही है संवेग का। ठीक है, कौशल सीखने की पहली अवस्था है। आपको कौशल सीखने की पहली अवस्था के बारे में बताना है, कौन सी अवस्था है, ये है अनुकरण। अगर आपको कोई भी कौशल सीखना है, ठीक है, तो उसकी पहली अवस्था क्या होगी, अनुकरण, कि आप उस चीज़ का, किसी भी चीज़ का अनुकरण कीजिए तो आप सीखेंगे। मानसिक आयु के प्रत्यय का सर्वप्रथम प्रयोग किया था, मेंटल एज का जो कॉन्सेप्ट था उसका सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, आपको ये बताना है। ये क्या था, बीने साइमन ने। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। शेषावस्था के लिए उत्तम शिक्षण विधि है। देखिए शेषावस्था मतलब जब आप बहुत छोटे होते हैं तो उस टाइम के लिए, प्ले के लिए बोल सकते हैं आप, उस टाइम के लिए कौन सी बेस्ट आपके लिए क्या होगी, टीचिंग मेथड होगा। तो देखिए मॉन्टेसरी विधि, ये भी छोटे बच्चों के लिए, खेल विधि, किंडरगार्टन विधि, तीनों ही विधि क्या थी आपकी, शेषावस्था थी। जैसे खेल विधि फ्रोबेल की थी, मॉन्टेसरी विधि मॉन्टेसरी जो हमारी थी लेडी उनकी थी, उन, ठीक है, किंडरगार्टन विधि थी। ओके, तो इसमें क्या आएगा, इसमें उपयुक्त सभी आएगा, क्योंकि शेषावस्था के लिए सारी ही विधियां क्या हैं, उत्तम हैं। बाल विकास में किस पर बल दिया जाता है, देखो प्रक्रिया पर बल है, वातावरण अनुभव की भूमिका पर बल है, गर्भावस्था से किशोरावस्था का अध्ययन होता है, या उपयुक्त सभी पर। तो आपको बताना है इसका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है। देखिए इसमें सारी ही बातें सही हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ठीक है, क्योंकि बाल, क्योंकि आप बाल मनोविज्ञान का या फिर पीछे एक बार दिखा बताती हूँ आपको क्वेश्चन में, बाल विकास से अगर हम बात करें तो बाल विकास में आप गर्भावस्था से किशोर अवस्था तक का अध्ययन करते ही हैं, ठीक है, और प्रक्रिया पर भी बल दिया ही जाता है। अब देखिए बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है, तो बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है, इसके बारे में पूछा है। इसका जो है, एक सेकेंड, इसमें थोड़े क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है अभी, अभी देखना अभी सही आएगा शायद, अभी ठीक है। बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र है, इसके बारे में बात हुई है। बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन, वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन। देखिए इसे तीनों ही ऑप्शन सही है, उपयुक्त सभी इसका आंसर आएगा। एटीन्थ की बात कर लेते हैं, कौन सा है इसमें एटीन्थ। सर्वाधिक उपयुक्त जीवित रहता है का सिद्धांत है, मतलब सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, इसका सिद्धांत कौन सा है ये बताना है आपको। इसका है सी, डार्विन, डार्विन का सिद्धांत है ये, ठीक है। बीने साइमन परीक्षण द्वारा मापित किया जाता है। अभी आपने बीने साइमन का पढ़ाई था कि, कि मतलब किसके लिए था? वो मानसिक आयु का जो सर्वप्रथम वो किया था, प्रत्यय दिया था बिने साइमन। बिने साइमन परीक्षण द्वारा मापन किया जाता है। देखिए बिने साइमन ने किस चीज़ का मापन किया था? इन्होंने किया था आपका मापन विशिष्ट बुद्धि का, ठीक है, इसके द्वारा विशिष्ट बुद्धि का मापन किया जाता है। ओके, आपकी दो जैसे कि आ, मतलब एक सामान्य फैक्टर, मतलब एक जनरल फैक्टर, स्पेसिफिक फैक्टर, तो विशिष्ट बुद्धि का बताया था किसने? बिने और साइमन के परीक्षण। संवेगात्मक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो देखिए संवेगात्मक विकास को जो प्रभावित करने वाले कारक हैं, संवेगात्मक विकास आपका किस किस चीज़ से प्रभावित होगा? शारीरिक स्वास्थ्य से भी होगा, मानसिक योग्यता से भी होगा, थकान से भी होगा, उपयुक्त सभी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, क्योंकि वो शारीरिक स्वास्थ्य फिजिकल का भी इफेक्ट पड़ेगा उसके ऊपर, मानसिक योग्यता का भी इफेक्ट पड़ेगा और थकान का भी इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। देखिए इसमें है आपको एक बताया गया है, कथन दिया गया है, उसके बाद पूछा है कि कौन सा इसमें सही है। सामाजिक प्रत्याशाओं के अनुरूप व्यवहार की योग्यता का अधिगम सामाजिक विकास कहा जाता है, उक्त कथन है। ये बताना है आपको किसने दिया था ये कथन, ठीक है। तो ये जो कथन दिया था आपका, दिया था हरलॉक ने, ठीक है। ये तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट देखिए इसका, सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है। जो आपका सीखना होता है उसका सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है कौशल अर्जन, ज्ञान अर्जन, व्यवहार में परिमार्जन, व्यक्तिक व्यक्तित्व समायोजन। तो कौन सा सही होगा इसमें? सही होगा सी, व्यवहार में परिमार्जन, इसका उपयुक्त अर्थ है। नेक्स्ट, वाणी दोष नहीं है, वाणी दोष नहीं है। तो इसमें पूछा है वाणी दोष नहीं है, ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट उच्चारण, धीमी या तेज गति से बोलना, हकलाना और तुतलाना, तीव्र अस्पष्ट वाणी। तो इसमें क्या आएगा? वाणी दोष नहीं है। देखिए ध्वनि परिवर्तन और स्पष्ट उच्चारण, भाई ये आपका वाणी दोष है, ठीक है। धीमी या तेज गति से बोलना, ये अभी थोड़ी देर के लिए छोड़ देते हैं। हकलाना और तुतलाना, ये आपका वाणी दोष है। तीव्र अस्पष्ट वाणी, ये भी आपका वाणी दोष है। तो तीनों ए, सी और डी तीनों ही वाणी दोष हैं, कौन सा बचा? बी। तो इसका ऑप्शन नंबर होगा आपका बी सही। धीमी या तेज गति से बोलना वाणी दोष नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट है इसमें प्राथमिक स्तर पर, इसमें यार फिर से थोड़ी वॉइस की प्रॉब्लम, हाँ जी, प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है। आपको मूल्य मतलब वैल्यूज़ के बारे में बताना है और उसकी आपको एजुकेशन देनी है, मतलब वैल्यू एजुकेशन। तो उसकी सर्वोत्तम विधि क्या है? उसकी सर्वोत्तम विधि होगी, देखिए अगर आप उसको डायरेक्ट बताओगे भाई वैल्यूज़ के ये ये महत्व हैं, ऐसे करो वैसे करो, तो बच्चा नहीं सीखेगा। मूल्यों के पालन ना करने पर दंडित करना, अगर वो वैल्यूज़ आप उसको सिखाते हो और उसका पालन ना करे तो आप उसको दंड दो, ये भी कोई सर्वोत्तम विधि बिल्कुल तो है ही नहीं। ये तो उसको हम यही नहीं बोलेंगे कि कोई विधि भी है, सर्वोत्तम तो हम तब बोलेंगे इस विधि को। थर्ड है अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन। देखिए ये इसका जो सी ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है। अगर अध्यापक वैसे ही आ, उसके सामने वैल्यूज प्रदर्शित करता है तो बच्चा वैसा ही सीखेगा। तो बच्चा वही है ना, देखकर सीखता है, तो जैसे आप उसको वैल्यूज अपने व्यवहार में दिखाओगे वैसा ही वो सीखेगा। तो यही इसकी सर्वोत्तम विधि है। नेक्स्ट है मूल्यों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है। जो मूल्य होते हैं हमारे, वैल्यूज होती हैं, उनके वर्गीकरण में इनमें से क्या सम्मिलित नहीं है ये बताना है आपको। तो इसमें ऑप्शन नंबर होगा आपका बी सही, ये केन प्राकरण धनार्जन का मूल्यन, मूल्य मतलब देखिए मूल्यों के वर्गीकरण में आध्यात्मिक मूल्य सही बात है, नैतिक मूल्य सही बात है, सांस्कृतिक मूल्य, लेकिन ये केन प्रकार धनार्जन का मतलब जैसे भी हो तैसे भी हो कैसे भी करके धन कमाना है, तो ये इसमें सम्मिलित नहीं है। सॉरी, इसमें नेक्स्ट देख लीजिए, व्यक्तित्व के संगठन का स्वरूप है। देखिए व्यक्तित्व जो हमारी पर्सनैलिटी है उसके संगठन का स्वरूप सामाजिक, आर्थिक, इसमें मनोवैज्ञानिक, शारीरिक, सामाजिक, राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक, आध्यात्मिक। तो इसमें से कौन सा है? सामाजिक आर्थिक है, मनोवैज्ञानिक शारीरिक है, सामाजिक राजनीतिक है, मनोवैज्ञानिक आध्यात्मिक है। कौन सा ऑप्शन इसमें सही होगा? इसमें ऑप्शन नंबर सही होगा आपका बी, मनोवैज्ञानिक शारीरिक। तो व्यक्तित्व के संगठन का स्वरूप कैसा है? मनोवैज्ञानिक और शारीरिक इसका स्वरूप है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपसे इसमें बात करी जाएगी आपसे क्वेश्चन पूछने की, ठीक है। तो आपके सामने जो स्क्रीन पर क्वेश्चन है आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है। और ये जो क्वेश्चन है आपको अभी जो पूरा पढ़ाया गया है उससे ही रिलेटेड ये क्वेश्चन है, हो सकता है उसी के अंदर से ये क्वेश्चन हो, ठीक है। तो आप लोगों ने जितना पढ़ा है उसमें से ही एक क्वेश्चन मैंने आपको दिया है, आप लोगों को बिना देखे इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरह मैं आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी सीडीपी से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे, समझाए जाएंगे। दूसरा, आप लोगों से इसी प्रकार से पढ़ाने के बाद क्वेश्चंस किए जाएंगे, आप लोगों का उनको आंसर देना होगा, ठीक है। तो चलिए करते रहिए अपनी preparation. Thank you so much, मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.